प्रशन मेरे पास भरपूर आ चुके हैं मैं कोशिश करूँगा कि जो प्रशन एक बार उत्तर आ गया उसको दुबारा नहीं दूँगा हो सकता है किसी व्यक्ती ने वो प्रशन रिपीट किया ज्यादा तर प्रशन जो हैं वो रोगों से संबंदित हैं इस रोग में क्या करें उस रोग में क्या करें तो सबसे पहला प्रशन है जो मैं सबसे आसान मानता हूँ आँखों के नीचे काले धब्बे आ गए हैं तो क्या करें मैं इसका उत्तर पहले दे चुका हूँ फिर दो रहा हूँ आपको सबसे अच्छा आसान उपाय मैं बता रहा हूँ वो ये, जिनको भी डार्क सर्कल है, सबेरे उठें, सबसे पहला जो आपका थूक है, मुझा लार है, इसको आखों के नीचे लगा के मालिश करें, हलकी हलकी मालिश करें, आपके सारे डार्क सर्कल खतम हो जाएं, और ये जो सुबह का मूँ का लार है, इससे आप अपने तवचा रोग भी ठीक कर सकते हैं, खाज है, खुजली है, दाद है, सोराइसिस है, इचियोसिस है, एक्जीमा है, हर जगे इसको एपलाई करें और हल्की हल्की मालिश करें, कोई कहेगा कि बहुत ज़्यादा शरीर में हैं, तो इतना तो थूप बनता ही नहीं है, और पूरे शरीर पे लगाना पड़े तो, तो ऐसी इस्थिती में आप मुझे व्यक्तिगत रूप से शाम को चार बजे मिलें, मैं आपको एक ऐसी दवा बता दूँगा, या लिखा दूँगा, जो थूप भी बढ़ा देगी, और आपकी शरीर की खाज, खुजली, दाग, धब्बे सम मिटा देगे, वो व्यक्तिगत है, नमश्कार दोस्तों, अगर आपको भी इन वीडियो से फायदा हो रहा है, तो कमेंट सेक्शन में जैह हिंद या वंदे मातरम लिखना ना भूले, राजिव दिक्षिद जी की वीडियोस को अपने दोस्तों, अपने परिवार वालों के साथ शेयर जरूर करें, ताकि ये ग्यान वो भी ले सकें, धन्यवाद दोस्तों, जैह हिंद!